तो भाई हमारे घर से जो इसका डिस्टेंस है वो है नियरली सोलह किलोमीटर। तो भाई ट्रिपलिंग तो नहीं करें यहाँ पे, और बिना हेलमेट के देखिए ये आ गई है द्रव्यवती। मैप हमें धोखा दे गया और हम काफ़ी मदद की है यहाँ पे कैश में मतलब पेमेंट। तो भाई मेरे पीछे आप देख पा रहे हो हम आ गए हैं Kishan Bagh. तो दोस्तों देख लीजिए, अशोक गहलोत ने अठारह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को शनिवार के दिन उद्घाटन किया था। तो अभी चलते हैं, टिकट काउंटर अंदर की तरफ है और काफ़ी भीड़ है भाई। तो भाई इस तरीके से टिकट बनाया हुआ है। तो भाई यहाँ पे जो फिफ्टी रुपीज़ है उसमें किस तरीके से आपको बताया गया है, एंट्री का आपको दिख रहा होगा ट्वेंटी रुपीज़ है और गाइड जो कि मतलब मैंडेटरी है थर्टी रुपीज़ आपको देना ही पड़ेगा। तो टोटल आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करना होगा एक टिकट के लिए। तो यार दोस्तों एक और बात बता दूं मैं आपको, यहाँ पे कैश ही चलता है, ऑनलाइन यहाँ पे नहीं चलता है। तो यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है लोगों को। तो हमारे भाई ने अभी काफ़ी लोगों की मदद की है यहाँ पे कैश में मतलब पेमेंट करके, तो वो उनको यू पी आई पे कर रहे हैं। अभी हम कर रहे हैं एंट्री और ये है कुछ एंट्री का प्रोसीजर। तो यहाँ पे गार्ड लगे हुए हैं जो एंट्री गेट पे आपकी टिकट चेक करते हैं। एंट्री कुछ इस तरीके से है और पूरा वुडन का ये बना हुआ है, लकड़ी का, और काफ़ी प्यारा व्यू अंदर घुसने के साथ ही दिख जाता है। तो ये पूरा मैप यहाँ दिया हुआ है एंट्री गेट के पास में। तो वॉकवे काफ़ी सुंदर है यहाँ का, पत्थर का बना हुआ है और ये लकड़ी के ग्रिल लगी हुई है हर जगह पे। दरारों की खोज, तो देखिए चट्टानों के बीच में, मतलब ये चट्टानों में उगे हुए हैं ये। तो भाई आपको दिख पा रहा हो कैक्टस पूरा उगा हुआ है इस पूरे पत्थर के ऊपर। गए हम धोख के पेड़ के पास, तो ये आगे हमें चलना होगा धोख के पेड़ की तरफ। तो दोस्तों बताना चाहूँगा जो धोख के पेड़ हैं उनको पानी की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं होती है और वो ऐसी जगह पे उगते हैं जहाँ पे पानी का एक कतरा भी नहीं होता है। इसके बारे में कुछ विवरण यहाँ पे दिया हुआ है। तो जहाँ पे रेगिस्तान होता है वहाँ पे ही ये सर्वाइव कर पाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी टफ सिचुएशंस में ग्रो करते हैं। भाई मेरे पीछे आप देख पा रहे हो ये धोख का पेड़ है जो देखिए पूरा चट्टान के ऊपर उगा हुआ है, जहाँ पे पानी आ भी नहीं सकता है। तो भाई जो ये क्लोन पैदा करने वाले जो पौधे हैं वो ज़मीन के अंदर ही ग्रो करते हैं। तो ये है एक बलुआ पत्थर जिसको सैंडस्टोन भी कहा जाता है। होगा नज़दीक से कि इसमें काफ़ी सारे लेयर्स बनी हुई हैं। तो भाई इन पत्थरों में लोहे की मात्रा काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए इसको लोह रंजित बलुआ पत्थर भी कहा जाता है। और ये देखिए इसमें काफ़ी छेद भी हैं, ये लोहा निकला हुआ है, ये आपको दिख पा रहा होगा। वो आगे देखिए उधर, ये देखिए दरारों का पत्थर कुछ इस तरीके से दिखता है। पत्थर आपको दिख पा रहा होगा। ये पत्थर अक्सर आदिवासी आग जलाने के काम में इस्तेमाल करते थे। भाई ये है यहाँ पे राख से बनी चट्टान। तो यार काफ़ी सारे पत्थर है, तो मैं एक एक करके दिखाऊँ इससे बेटर होगा कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन आपको दिखा देता हूँ, ताकि आप पॉज करके भी इसको पढ़ सकते हैं और आपका टाइम भी काफ़ी बच जाएगा इस केस में।
तो ये ग्रेनाइट का कुछ है पत्थर। तो ये ये भी देखिए स्लेट का पत्थर। और सामने आपको मैग्नेटाइट आपको दिख पा, चट्टान देखिए कितनी सुंदर दिखाई दे रही है, ये देखिए। तो यार ये हर जगह पे ये जो बनाया हुआ है छाया के लिए, और काफ़ी सुंदर नज़ारा लग रहा है देखने भर से। और दोस्तों वर्थ ही है जो फिफ्टी रुपीज़ का जो टिकट है यहाँ पे, क्योंकि जो नज़ारा आपको चारों तरफ दिख पा रहा होगा, ये देखिए, वो देखिए, ये जो आपको दिख रहा है ये पत्थर, ये सोलह करोड़ साल पुराना पत्थर है, जिसके विषय में यहाँ पे लिखा हुआ है। जो ये चूना पत्थर का जीवाश्म है, इसमें आपको अभी भी यहाँ पे सीपियाँ और ये दिख रहे होंगे आपको, तो दिख रहा होगा सबसे प्राचीन जीवाश्म। और ये देखिए कितना सुंदर वॉकवे बनाया हुआ है, ये पूरा पत्थरों से बनाया हुआ है, जो कि छह सौ मीटर तक फैला हुआ है। काफ़ी अच्छी लोकेशंस आपको मिल जाएगी अगर आप प्री वेडिंग शूट के लिए कोई अगर जगह तलाश रहे हैं जयपुर में। तो ये जो Kishan Bagh बनाया गया है, sam dunes जिसको कहा जाता है जयपुर का, जिसको जैसलमेर और बाड़मेर की तर्ज पर बनाया गया है। और अगर आपको जयपुर में रह के जैसलमेर और बाड़मेर का अगर आपको लुत्फ़ उठाना है तो ये जो डेजर्ट पार्क बनाया हुआ है ये बिल्कुल हूबहू उसी की थीम पे बनाया हुआ है। तो आप जयपुर में रह के इसका लुत्फ़ ले सकते हैं। और इसको काफ़ी मतलब माना जा रहा है कि ये टूरिस्ट के लिए काफ़ी अच्छा सपोर्ट रहेगा इन फ्यूचर। और अभी इसको ट्वेंटी डेज़ में इसका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है, जो पब्लिक यहाँ पर आ रही है उससे पता चल रहा है। चलिए दोस्तों अंदर चलते हैं, देखते हैं। मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे हर चीज़ का डिस्क्रिप्शन अच्छे से दिया हुआ है, आप बैठ के आराम से पढ़ सकते हो। चारों तरफ आपको ये दिख जाएगा आपको, और हर जगह ये बनी हुई है हाट। तो आप लोग अगर जयपुर से हैं तो एक बार ज़रूर इसको विज़िट करें। तो भाई आगे जाके नज़ारा कुछ ऐसा है, तो समझ में नहीं आ रहा कि इधर जाना चाहिए या उधर जाना चाहिए, बट हम लोग इधर जाएंगे क्योंकि पब्लिक काफ़ी सारी यहीं पे जा रही है। तो दोस्तों एक बार फिर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर मैं एक एक पौधे के बारे में, अगर एक एक चट्टान के बारे में आपको बताने बैठूँगा तो यहाँ पे रात हो जाएगी। तो हर जगह इन पौधों के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है हर जगह लगाकर, तो आपको अगर यहाँ पे विज़िट करते हो तो काफ़ी आसानी रहेगी उस पौधों के बारे में जानने में। तो अभी तो हम सिर्फ दो सौ मीटर चले हैं और हमने अभी तकरीबन तकरीबन दो सौ से ज़्यादा जो झाड़ियों की प्रजातियाँ भी देख ली है, पत्थरों के प्रारूप भी देख लिए हैं। तो अभी देखिए हर जगह पे लिखा हुआ है इनके बारे में। अब यहाँ से कितना, एक किलोमीटर आगे।
तो भाई अभी तो एक किलोमीटर और आगे हमें चलना है, तो अभी तो हम थोड़ा बहुत ही आए हैं। और मैं बताना चाहूँगा चाहूँगा जो ये चीज़ है, आपको लगेगा कि ये बैठने का है या फिर कुछ और है, बट ये एक डस्टबिन है। ओहो, कैंटीन के लिए पानी लेके जाए जा रहे हैं इस तरीके से। चलिए दोस्तों चलते हैं आगे। यहाँ पे देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस है। जो ये बाउंड्री आपको दिख रही है ये पूरी इसी बाग की है, Kishan Bagh की। और ये बाग जो है चौंसठ हेक्टेयर एरिया में फैला हुआ है। और वो देखिए आपको बहुत दूर तक है, ये पूरा अरावली हिल्स पे बना हुआ है ये पूरा एरिया। तो भाई रास्ता देखिए आप, काफ़ी सुंदर, ये लकड़ी के फंटों पे बना हुआ है ये वाला। पहले आपने पत्थर के फंटों पे देखा, आपको फिर से बैठने की जगह मिल जाती है जगह जगह पे, मतलब दो सौ मीटर के डिस्टेंस पे अगेन एंड अगेन। तो यहाँ पे फ्री पानी की व्यवस्था भी है। तो ये भाई लोग देखो ऊपर चढ़कर लेकर आए हुए हैं। जगह के बारे में बताइए, आप लोग करते हैं?
दृश्य का ये पुराने पाँच छः साल जब से स्टार्ट हुआ ना।
छः साल पुराना है? छः साल से, चार साल से आप ही कर रहे हो इस पे काम? तो ये भाई साहब जो नीचे बैठे हुए हैं, ये पिछले चार पाँच सालों से इसका रख रखाव कर रहे हैं पूरा, जो इसको सुंदरता देने में इनका पूरा पूरा योगदान है। और ये जो भाई साहब है ये भी इनके सहयोगी है। और आपको ये दिख पा रहा होगा, ये देखिए हाट बनाया हुआ पूरा, और इधर पानी वगैरह की भी व्यवस्था है और सब कुछ की व्यवस्था है। और जैसे कुछ आग वगैरह लग जाती है तो उसके लिए फायर एक्सटिंग्विशर भी लगे हुए हैं जगह जगह पे, क्योंकि यार ये सूखी घास है तो आग को बहुत जल्दी पकड़ लेती है। हम जा रहे हैं तलैया की तरफ जो कि एक पॉन्ड है, तो उसका रास्ता कुछ इस तरीके से जा रहा है यहाँ से। तो भाई साहब ये लकड़ी का जो है पॉलिश कर रहे हैं, आपको दिख पा रहा होगा, जो कि नेचुरल लुक दे सके इसको पूरा, क्योंकि यार ये देखिए काफ़ी धूप में काफ़ी ड्राई हो गई है, तो इसको पॉलिश कर रहे हो भाई साहब। आगे तरफ क्या है
कुछ नहीं है, घूम के आ जाओ बस। कुछ नहीं, उधर तरफ रेत के टीले है, उधर भी कुछ नहीं है।
हैं उधर का रास्ता इधर जा रहा है और एक रास्ता इधर जा रहा है, और इधर से पब्लिक काफ़ी आ रही है, तो हम इधर एक बार जाकर देखते हैं थोड़ा सा। और ये पूरा थार मरुस्थल जैसा बनाया गया है, आपको दिख पा रहा होगा, ये मिट्टी के जो टीले हैं और उन पर जंगली घास उगी हुई है। और ये रास्ता देखो पूरा जंगली घास से घिरा हुआ है। वैसे तो भाई आपको दिख पा रहा होगा पूरा रास्ता ऐसे ही है, और पंद्रह पंद्रह बीस बीस फुट की जो झाड़ियाँ हैं, आपको घास जो दिख रही है वो मिल जाएगी आपको। कितना कितना दूर है?
अभी तो आधा में नहीं आए।
आधा भी नहीं है। उन्होंने बताया हमें तीन सीढ़ियाँ आएगी, सौ सौ दो सौ दो सौ मीटर के डिस्टेंस पे। तो पहली सीढ़ी आ चुकी है हमारे सामने। तो भाई ऊपर आके नज़ारा बदल जाता है।
तो जगह जगह पे यहाँ पे गार्ड्स रखे हुए हैं। तो भाई यहाँ से चढ़ने के बाद हम यहाँ से चढ़ कर आए हैं, अब यहाँ से उतरना भी पड़ेगा। तो ये थोड़ा समझ में नहीं है, आपको दिख रहा हो तो बता दूँ, ये सीढ़ियाँ उतरने के बाद वो सौ मीटर के डिस्टेंस पे आपको दूसरी सीढ़ियाँ भी दिख जाएगी, वो जो लोग वहाँ से चढ़ रहे हैं वो ऊपर। तो अभी हमें उतरना होगा। और हमारे बच्चों को देखो, ये थक गए अभी से।
बाबू इस तरफ देखना, गुड़िया इधर देखना।
तो भी देखिए कैसे चल रहे हैं यहाँ पे। ये दूसरी सीढ़ियाँ चालू हो चुकी है जैसा कि उन्होंने बताया था। भाई रेगिस्तान में जब आते हैं ना तो आप लोगों को लेदर शूज़ पहनने चाहिए, ना कि स्पोर्ट्स शूज़, क्योंकि इसमें जो मिट्टी है वो अंदर नहीं जाती है। स्पोर्ट्स शूज़ में मिट्टी अंदर चली जाती है, तो इस बात का भी ध्यान रखें। काफ़ी खूबसूरत पेड़ यहाँ पे लगा हुआ है। एक चीज़ देखिए आप इसमें कि ये जो पेड़ है ये नीचे से तो सूखा है और ऊपर से पूरा हरा भरा। वो देखिए आप ऊपर की डालियाँ, वो पूरा हरा है। तो भाई यहाँ पे हम जा रहे हैं पौंड की तरफ। तो आपको सामने दिख रहा होगा जो छोटा सा तालाब बनाया उन्होंने। आ गए हैं हम पौंड पे। तो पौंड का कुछ ऐसा है नज़ारा। तो अभी तो यार बरसात के टाइम पे ही ये पानी भरेगा, अभी तो काफ़ी कम मात्रा में पानी यहाँ पे दिखेगा आपको। और इसमें काफ़ी सारी मछलियाँ भी आपको दिख पा रहा हो तो छोटी छोटी। और भाई इसका सिराना ना ले क्योंकि ये बहुत नाजुक स्थिति में लगे हुए हैं।
हाँ अभी काम चल रहा है इनका भैया,
इनका काम चल रहा है, कब तक चलेगा?
अभी काम जल्दी होने वाला है, ऊपर से काम चलता हुआ आ रहा है।
पाँच छः साल हो गए, खोल दिया इनको। चलो भाई अब देख लो इस किनारे से आप। तो मैं कोशिश करता हूँ आपको मछलियाँ दिखाने की, तो आपको दिख जाएगा जहाँ तक है। तो ये छोटी छोटी मछलियाँ इस तालाब में छोड़ी गई है। तो भाई ये जो जगह है पचास रुपये में आपको जो विज़िट करवा रहे हैं वो वर्थ ही है। काफ़ी काफ़ी अच्छा टूरिस्ट स्पॉट बनाया गया है पूरा जयपुर शहर के बीचों बीच। और यहाँ पे काफ़ी लोग आ रहे हैं यहाँ पे, तो आपको दिख पा रहा होगा।
देख ले यार, चले तो चल।
तो लोगों ने पचास रुपये दिए हैं तो यहाँ पे पूरा घूमेंगे। तो चार पाँच किलोमीटर का जो ये एरिया है काफ़ी सही है। पूरे शहर के भीड़ भाड़ वाले इलाके से दूर, यहाँ पे किसी भी प्रकार का ट्रैफिक का आपको हॉर्न तक नहीं सुनाई देगा। तो काफ़ी पीसफुल एनवायरनमेंट है, आपको यहाँ के अच्छा लगेगा। तो एक बार विज़िट ज़रूर करें यहाँ पे। और दोस्तों बताना चाहूँगा कि ये जो जगह है इसको आप दो घंटे से लेके तीन घंटे के बीच में एक्सप्लोर कर सकते हैं और काफ़ी सुंदर सुंदर नज़ारों का आप लुत्फ़ उठा सकते हैं। और बरसात के टाइम पर अगर आप आते हैं तो चारों तरफ आपको हरियाली देखने को मिलेगी। फ़िलहाल अभी आपको ये सूखी घास के अलावा कुछ नहीं दिखाई देगा। तो भाई अभी अब हम जा रहे हैं दृश्य मचान की तरफ, जो कि इस तरफ पड़ता है।
तो भाई दृश्य मंच यहाँ के एंड हो जाता है, ऐसा कुछ खास नहीं है यहाँ पे, पर काफ़ी सही लोकेशन है, शांति है। बाकी आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये एंड हो जाता है। तो भाई जो दृश्य मंच था वो आखिरी पॉइंट था इस लोकेशन का, और इसके बाद ये जगह यहाँ पे एंड हो जाता है। और तकरीबन हमने ढाई घंटे का समय लिया इसको एक्सप्लोर करने में, तो आप अपना ढाई घंटे का समय निकाल के रहें। और देखिए पानी का चलता रहता है यहाँ पे, क्योंकि पानी के लिए यहाँ पे कोई मोटर वगैरह भी लगी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे मैनुअली लोगों को यहाँ पे पानी लेकर आना पड़ रहा है। बाकी फ्यूचर में जैसे जैसे टाइम बीतेगा तो यहाँ पे ये फैसिलिटी आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। बाकी टॉयलेट की व्यवस्था कहीं पे भी नहीं है इधर, तो आप थोड़ा <laughs> गेट के पास जो टॉयलेट बना हुआ है उसको इस्तेमाल करके आए पहले। तो अभी जो घड़ी में टाइम हो रहा है वो है चार बजकर दस मिनट। भाई टाइम साढ़े चार हो चुका है और पब्लिक देखो अभी भी आ रही है।
बेचारी को जिला दिया उसके बाद।
तो भाई टाइम हो चुका है चार बजकर इकतीस मिनट और हमारा जो था ये पूरा हो चुका है टूर यहाँ का Kishan Bagh का, और हम यहाँ से निकल रहे हैं। तो हमें टोटल ओवरऑल दो घंटे और तीस मिनट का समय लगा है पूरा Kishan Bagh एक्सप्लोर करने में। और दोस्तों एंट्री के टाइम पे ये जो पार्किंग है आपको अंदर की तरफ दिखेगी, और वहाँ अंदर की तरफ और भी अगर आप जाते हो तो आपको एक पार्क दिखाई देगा जिसमें आपकी एंट्री फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आप देख सकते हो पब्लिक काफ़ी आई हुई है यहाँ पे। तो जैसे सुबह कोई मॉर्निंग वॉक करने आता तो इस पार्क को वो घूम सकता है। तो दोस्तों एक बात और बता दूं, इस इस जगह पे आपकी जो पार्किंग है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप यहाँ पे अंदर आपकी गाड़ी लगा सकते हैं सेफली, तो आपको मेन रोड पे लगाने की ज़रूरत नहीं। हमें पता नहीं था इसलिए हमने गाड़ी को बाहर लगा दिया है, और अभी हमने अंदर आकर देखा है तो हमें पता चला कि यहाँ पर भी पार्किंग है, लेकिन यहाँ पे काफ़ी मतलब सेफ जोन है, तो आपकी गाड़ी को कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट आप फिर भी अंदर ही लगाएं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे करते हैं एंड, और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। टिल then अपना ख्याल रखिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद।